केंदर और राशरकार के दुआरा जो मुफ्त में राशन वितरन किया जा रहा है कोरोना काल में भी दिया जा रहा है लाभूकों को किस तरह ये योजना को धरातर को तरवा रहा है खाद एवे मुफभूकता संग्रिक्ष्वर विभाग की द्वारा निरेश प्राप्त है कि मई मामा का जो अनाज है तो रेगुलर जैसे मिलता था प्रती यूनिट पांच केजी दो केजी गे हूँ तीन केजी चावल तो वो तो मिलेगा ही शाथी जितना प्रती यूनिट पांच केजी फ्री रासन भी मिलेगा और दोनों ही इसकी जो रेगुलर एन फसे प्लस ये प्रधनमंतरी गरीब कल्या नियोजना के थाथ मिलने वाला, दोनों ही रासन बिलकुल निशूल के मिलेगा, इसके लिए लाभू को एक भी रूपया का भुगतान नहीं करना होगा इसका परचार परचार कैसे किया जा रहा है? इसका परचार परचार सेकरेटरी सर के द्वारा वीडियो कॉन्फरेंस के द्वारा बताया गया कि सभी डिलर को अपने अपने शेतर के अंदर इरिक्षा, शैकल या निकी वीविन तरीकों से लाभू के बीच में परचार परचार करना है कि ये राशन का वितरन सुरू हो गय ये दोनों स्कीम का अनाज आप दुकान पड़ा के छे बजे से दो बजे का टाइम है अनाज वितरन का तो उसमें वो आके अपना लेले निशुलक और जो कोविड का गाइट लाइन है उसको पूरी तरह पालंग करना है अगरी जो जन्वितरन में बहुत जगा शिकायत आ रही थी कि उन लोगों को गुडाउन से खरावराशन मिल रहा था लावो को और जन्वितरन जो हैं उनके भीच थरा आपरोश बर रहा था इसको लेकर के क्या कर रहे हैं एक दो जगा से हम लोगों को भी शिकायत प्राप्त नहीं है शारी छेतर शाहर सा अंतरगत शभी विक्रेता को असपस्ट रूप से कह दिया गया है कि अगर थोड़ा सा भी एक भी बोरा कोई डैमेज है चावल तो उसको इमेडियेट अपने प्राधिकारी को सूचना देते हुए एक्सेंस कर लें किसी भी परिस्तिती में ला सामला सारी छेतर अंतरगत नहीं अभी तक पाया गया है कि खराब खाध्यान का वीतरण किया गया है एकदम शही गेहूं और चावल का वीतरण किया जा रहा है नि बिल्कुल निशूल्क कोविड गाइडलाइन का पालन करते हैं